जो हर चीज सही करता है वो एक बदसूरत अंसान बन जाता है जब आप ठिक ठाक रूप से संतुलित और स्पष्ठ हों और खुश हों ना कि किसी चीज से परेशान हों तब कोई निर्णें लीजे और अपना जीवन उसमें लगाईए कुछ शांदार होगा मेरा प्रश्ण ये है कि जब हम निर्णे लेते हैं तो हमेशा एक सही निर्णे होता है और एक गलत निर्णे सही था या गलत ये बाद में ही पता चलता है मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा निर्णे सही था या मैं सही निर्णे ले रहा हूँ या गलत लेकिन आप प्रश्ण क्यों कॉपी कर रहे हैं? वो मेरे दिमाग में था, तो मैंने लिख दिया नहीं, नहीं, मेरी परिक्षाओं में कभी इतनी रूची नहीं थी, तो मुझे फर्क नहीं पड़ता था लेकिन मैंने देखा जब मैं कॉलेज में था बहुत से लोग अपनी आस्तीन में, यहाँ, वहाँ, हर जगा लिख कर लाते थे और हर तरह की परचियां वगएरा लेकिन वे सबी उत्तर कॉपी करते थे प्रश्ण आप तब ही कॉपी करते हैं ने-नी, मैं आपकी बात नहीं कर रहा क्योंकि यह चीज हर जगा है क्योंकि आप अपने भीतर इतना संगर्ष पैदा कर लेते हैं हर छोटी चीज के बारे में कि आप सोचते हैं कि आप हमेशा कुछ गलत कर देंगे तो खुद को जादा परिशान मन कीजे कि क्या ये सही है, क्या ये गलत है, बस जब आप कुछ करें तो ये देखिए, क्या इससे मुझे और मेरे आसपास के लोगों को खुशाली मिलेगी, आपके लिए बस यही महत्वपूर्ण होना चाहिए, जो लोग सोचते हैं वे हमेशा सही हैं, वे भयानक लोग हैं, ऐसा करने से तानाशा पैदा होते हैं, मैं हमेशा सही होता हूँ, मैंने जीवन में सभी सही निरने लिए, ये तानाशा है, ये इंसान नहीं है, जो हर चीज सही करता है, वो एक बदसूरत इंसान बन जाता है, आपको सही चीज़ें करने की ज सही है या गलत कौन तैय करेगा? अगर ये सभी को खुशाली देता है, तो ये सही है, है ना? कोई तैय नहीं कर सकता कि सही क्या है और गलत क्या है, क्योंकि हजारों सालों से लोग उन्हीं चीजों पर बहस करते रहें, और कोई भी निशकर्ज तक नहीं पहुँचा है, कि सही क्या है और गलत क्या है? और जिन लोगों को विश्वास है कि वे सही चीज़ें कर रहें, उन्होंने हमेशा एक दूसरे के लिए सबसे भहंकर चीज़ें की हैं, हमेशा. तो सही और गलत देखने के बज़ाए, जो उस नैतिक्ता का परिणाम है, जिसमें आप विश्वास करते हैं, आप अपने भीतर मानवता को क्यों नहीं जगाते? आप एक जीवित मानवता क्यों नहीं बनते? मानवता का मतलब बस ये है, हमने इसी के बारे में अभी बात की. पशु प्रकृती का मतलब है सीमाय बनाना, इनसानी प्रकृती का मतलब है सीमाओं को फैलाना या हर किसी को अपनी सीमाओं में शामिल करना, क्योंकि यही स्वभाविक चाहत है. आप जहां भी हैं, आप उससे जादा कुछ बनना चाहते हैं. ये क्यों है? ये इसलिए है क्योंकि आपकी बुद्धी ऐसे इस तर पर पहुँच गई है जहां इसे सीमाएं पसंद नहीं ये फैलना चाहती है यही इनसानी प्रकृती है इनसानी प्रकृती कुदरती रूप से सम्मिलित करती है पशू प्रकृती अलग करती है, वो सीमाय तै करना चाहती है तो सही और गलत की सीमाओं में होने के बजाए अगर कोई गलत भी हो, तो उसे खुद में शामिल करके हम जो सबसे अच्छा कर सकते हैं करें क्योंकि जिस पल आप सोचते हैं कि मैं सब कुछ सही कर रहा हूँ, आपको जीवन में हर कोई गलत लगेगा देखे इसे इमानदारी से देखे ज्यादातर लोग इस्थिती में हैं उनके अलावा हर कोई कही न कहीं गलती कर रहा है अगर सभी गलत हैं और सिर्फ आप ही सही हैं तो ये पागलपन का संकेत है ये सही होने का संकेत नहीं है तो अपना समय सही निर्णे और गलत निर्णे में मत गमाईए जब आप ठिक ठाक रूप से संतुलित और स्पष्ठ हों और खुश हों ना कि किसी चीज से परेशान हो, तब कोई निर्णैन लीजे और अपना जीवन उसमें लगाईए, कुछ शांदार होगा, शायद आप सही चीज न करें, पर शायद आप एक महान चीज करें, आप शायद एक शांदार काम करें, इतना काफी है, मैं कितनी दूर जाओंगा, क्य चीजें सफल होती हैं, शायद हम उसके तालमेल में हो, हम जो हैं शायद उसकी तारीफ आज होगी, या शायद उसकी तारीफ कल होगी, या शायद उसकी तारीफ हमारे जाने के बाद होगी, लेकिन हमने जो भी अपने जीवन में किया, वो हमने पूरी भागीदारी से किया, क्योंकि जीवन भागीदारी में ही है जीवन सही होने में नहीं है आपकी भागीदारी में रुकावट नहीं आनी चाहिए जो भी आप करें ये देखिए कि इसमें सभी की खुशाली कैसे शामिल है अगर आप सब को खुद में शामिल करते हैं और भागीदारी दिखाते हैं, तो ये ठीक है, क्या मैं सही हूँ या गलत, सही या गलत, अपने जीवन के आँखरी दिन तक आप ये वाकई तैय नहीं कर सकते कि सही क्या है और गलत क्या है, क्योंकि हमेशा कुछ आने लोग होंगे जो कहेंगे ये गलत है, है न?